नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
16 जून चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग का जन्मदिन है और वे इसे जल्दी नहीं भूल पाएँगे, क्योंकि 2020 में इसी दिन 20 साल में पहली बार चीन और उसकी पीपुल्स लिबरेशन आर्मी को सबसे घातक मुठभेड़ का सामना करना पड़ा था। यह कहना है पूर्व आर्मी chief general Manoj Mukund Naravane का। नरवणे ने अपनी ऑटोबायोग्राफी four stars of destiny में 2020 में गलवान वैली में भारतीय सेना और चीन की आर्मी के बीच हुई हिंसक झड़प के बारे में कई बातें लिखी है। उनकी ऑटोबायोग्राफी जनवरी 2024 में लॉन्च होगी। उन्होंने इस किताब में लिखा है कि चीन ने छोटे पड़ोसियों को डराने धमकाने के लिए वुल्फ वॉरियर कूटनीति और सलामी स्लाइसिंग रणनीति अपनाई, लेकिन गलवान में भारतीय सेना ने चीन और दुनिया को दिखा दिया कि बस अब बहुत हुआ। जून 2020 में भारतीय सेना और पीएलए के बीच हुई इस झड़प में भारत के 20 जवान शहीद हुए थे, लेकिन इससे पहले हमारी सेना ने पीएलए के भी 40 से ज्यादा सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया था। नरवणे ने लिखा कि गलवान झड़प के समय चीन, नेपाल और भूटान जैसे छोटे पड़ोसियों को डराने धमकाने के लिए हर जगह भेड़िया योद्धा कूटनीति और सलामी स्लाइसिंग रणनीति अपना रहा था, जबकि दक्षिण चीन सागर में लगातार दावे बढ़ा रहा था। वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी शब्द एक प्रकार की मुखर कूटनीति के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जबकि सलामी स्लाइसिंग एक रणनीति है जिसका इस्तेमाल किसी जमीन के हिस्से को टुकड़े-टुकड़े करके कब्जा करने के लिए किया जाता है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।